हेलो दोस्तों, मैं जॉली Natural Beauty Gardening में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का जो मेरा वीडियो है वो है hibiscus यानी गुड़हल प्लांट के बारे में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको गुड़हल प्लांट की देखभाल के बारे में कुछ जानकारी दूंगी, जिससे आप भी अपने प्लांट से पूरे साल भर अच्छी फ्लावरिंग ले सकेंगे और आपका प्लांट हरा भरा और हेल्दी रहेगा। दोस्तों, इस वीडियो में ये सभी जानकारी आपको मैं दूंगी, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, गुड़हल का प्लांट एक ऐसा प्लांट है जिसे हर गार्डनर अपने घर पर लगाना चाहता है, क्योंकि इसके खूबसूरत और बड़े फूलों के कारण यह सबको अपनी ओर आकर्षित करता है। दोस्तों, यह एक ट्रॉपिकल श्रब्स है जिससे इसके बड़े-बड़े कलरफुल फूलों के लिए जाना जाता है। यह एक गर्म जलवायु का पौधा है जिसे गर्म टे-, टेम्परेचर पसंद होता है, इसलिए आपने अक्सर देखा होगा कि ठंड के सीज़न में ये प्लांट डोरमेंट हो जाता है और इसकी ग्रोथ रुक जाती है। लेकिन जैसे-जैसे मौसम गर्म होने लगता है, इसमें नई-नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। दोस्तों, वैसे तो गुड़हल का प्लांट पूरे साल भर फ्लावरिंग करता है, लेकिन कई बार हमने देखा है कि कई लोगों की शिकायत होती है कि गुड़हल का प्लांट अच्छे फूल नहीं दे रहा है या उसमें कलियां नहीं बन रही हैं या कलियां बन रही हैं तो वो पीली पड़कर झड़ने लग गई हैं या फिर उसकी पत्तियां सिकुड़ने लग जाती हैं। तो दोस्तों, इस तरह की समस्याएं अक्सर गुड़हल के प्लांट में देखने को मिलती हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स दूंगी जिससे आप अपने प्लांट से अच्छी फ्लावरिंग तो ले ही सकेंगे, साथ-साथ आप अपने प्लांट को पूरे साल भर हरा भरा भी रख सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी गुड़हल प्लांट की summer care के बारे में। मैं आपको पांच ऐसी टिप्स दूंगी जिससे आप अपने प्लांट को हरा भरा रखने के साथ साथ उससे अच्छी फ्लावरिंग भी ले सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले बात करते हैं मिट्टी की। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट को आप जब भी लगाएं तो आप उसके लिए सबसे पहले एक अच्छी वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करें जिसमें प्लांट अच्छे से ग्रोथ कर सके। दोस्तों, इसके लिए जो आप मिट्टी तैयार करें उसके लिए आप ले लीजिए forty percent normal garden soil, thirty percent compost, twenty percent sand और टेन परसेंट राइस हस्क, और इसमें आप मिला लीजिए एक मुट्ठी नीम खली। इन सबको मिलाकर आप अपने प्लांट के लिए मिट्टी तैयार कर लीजिए और उसमें प्लांट को लगाइए। चलिए दोस्तों, दूसरी जिस बात का हमें ख्याल रखना है वो है वाटरिंग का। समर्स में हमें अपने प्लांट को रोज़ पानी देना होता है, लेकिन फिर भी आप इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने प्लांट में ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपके प्लांट की जड़ें खराब हो जाएंगी या सड़ सकती हैं। तो दोस्तों, जब भी आप अपने प्लांट को पानी दें तो आप पहले उंगली से अपने प्लांट की मिट्टी को चेक कर लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि आपके प्लांट में नमी है तो आप उसमें पानी मत दीजिए। आप देख लीजिए, अगर हल्की मिट्टी आपको सूखी लगे तभी आप उसमें पानी दीजिए।
दोस्तों, गुड़हल का प्लांट एक सन लविंग प्लांट है जिसे छः सात घंटे की धूप चाहिए। लेकिन दोस्तों, मई और जून के महीने में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, जिस वजह से हमें अपने प्लांट को बहुत तेज़ धूप से बचाने के लिए उसे ऐसी जगह रख देना चाहिए जहाँ पर उसे सुबह ग्यारह बजे तक की ही तीन चार घंटे की धूप मिले। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट को आप ऐसी जगह मत रखिएगा जहाँ पर छाया रहती हो, क्योंकि छाया में प्लांट अच्छे से ग्रोथ भी नहीं करेगा और उसमें फ्लावरिंग भी उतनी अच्छी नहीं होगी। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट में fertilizer की बात करें तो हमें अपने प्लांट में फरवरी या मार्च के महीने में अच्छे से खाद दे देनी चाहिए, जिससे प्लांट गर्मी में अच्छी ग्रोथ तो करे ही, साथ साथ उसमें अच्छी फ्लावरिंग भी हो। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट में बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग होती है, इस वजह से उसे खाद की भी ज़रूरत पड़ती है। और गुड़हल का प्लांट एक हैवी फीडर है, तो आप समर्स में अपने प्लांट में महीने में एक बार एक दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट में ज़्यादा केमिकल fertilizer का उपयोग भी नहीं करना चाहिए, इससे आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। इसकी जगह आप ऑर्गेनिक fertilizer अपने प्लांट को दीजिए। गुड़हल के प्लांट को आप ऐसा fertilizer दीजिए जिसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम और आयरन अच्छी मात्रा में हो। पोटेशियम के लिए आप केले के छिलकों का इस्तेमाल अपने प्लांट में कर सकते हैं। आप इसका इस्तेमाल लिक्विड fertilizer के रूप में भी कर सकते हैं या फिर आप इसके छिलकों को सुखाकर उसका पाउडर बना लीजिए और अपने प्लांट में एक से दो चम्मच पंद्रह दिन में या महीने में एक बार दे सकते हैं। दोस्तों, आप इसके अलावा प्याज के छिलकों से बना हुआ लिक्विड fertilizer भी अपने प्लांट्स में हर पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। इससे आपके प्लांट में अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो उसमें फ्लावरिंग भी होने लगेगी। दोस्तों, गुड़हल के प्लांट में वैसे तो कीड़ों का अटैक बहुत कम होता है, लेकिन ज़्यादातर इसमें मेलीबग्स, एफिड्स और स्पाइडर माइट्स का अटैक होता है। इसके लिए आप अपने प्लांट में नीम ऑयल को पानी में मिलाकर उसका स्प्रे अपने प्लांट्स में ज़रूर करें। मिलीबग्स के लिए आप तेज़ धार वाले पानी से अपने प्लांट्स को रेगुलर साफ़ करते रहें, जिससे मिलीबग्स दूर हो जाएंगे। अगर फिर भी आपको मिलीबग्स दिखाई दे रहे हैं तो आप पानी में थोड़ा सा हैंड वॉश या शैम्पू मिलाकर अपने प्लांट्स को अच्छे से साफ़ कर लें और फिर साफ़ पानी से उसे अच्छे से धो लें। ऐसा कुछ समय तक करने से आपके प्लांट से सारे कीड़े मकोड़े दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी कुछ ऐसी टिप्स जिन्हें अगर आप फॉलो करते हैं तो आप भी अपने गुड़हल प्लांट से बहुत अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग ले सकेंगे और आप अपने गुड़हल प्लांट की देखभाल जो है बहुत अच्छे से कर सकेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you.